बहुत से लोगों में एक कमी होती है, शायद आप में भी होगी, वो है बहाने बनाने की, एक्सक्यूजेस देने की। सब कुछ होते हुए भी कोई ना कोई बहाना बना ही लेते हैं। अरे यार गर्मी बहुत है, अरे यार सर्दी बहुत है, अरे यार बारिश हो रही है, अरे यार 2020 में तो कोरोना फैला था, कुछ नहीं कर पाया, अरे कोचिंग जाने के पैसे नहीं थे इसलिए इंजीनियरिंग नहीं कर पाया, और ना जाने क्या क्या। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी किस्मत ही खराब होती है, लेकिन वो इस खराब किस्मत को भी चैलेंज करके उसको मात देते हैं और एक इतिहास बना देते हैं। मैं आपको कई उदाहरण दे सकता हूँ जो या तो पैदा हुए डिसेबिलिटीज़ के साथ या किसी एक्सीडेंट में अपाहिज हो गए। उनकी किस्मत का सोचिए, फिर भी उन्होंने अपनी किस्मत को मात देकर वो सब कुछ अचीव कर लिया जिसके लिए नॉर्मल लोग सिर्फ सपने देखते हैं, सिर्फ एक्सक्यूजेस बनाते हैं। अगर आप भी उन्हीं में से एक हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपकी रूह भी आपसे कहेगी बहाने मत बना, मेहनत कर, समझा। आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। अगर आप पहले से नहीं जानते तो यकीन नहीं होगा कि ऐसा कैसे हो सकता है। जब हम वैष्णो देवी की यात्रा पे जाते हैं तो आसानी से नहीं चढ़ पाते, चढ़ने में हमारी हालत ख़राब हो जाती है, और ये लड़की बिना पैरों के एवरेस्ट पे चढ़ जाती है। अब तो आप समझ गए होंगे मैं बात कर रहा हूँ दुनिया की पहली एम्प्यूटी और हिंदी में कहूँ तो अपंग महिला जो एवरेस्ट के शिखर पे चढ़ गई। इस वीडियो को बिना हिले शुरू से अंत तक देखे बिना हटना मत। ये वीडियो आपको सोचने में मजबूर कर देगा कि वो इस कंडीशन में भी ऐसा कर सकती है तो हम क्यों नहीं, हमारे पास तो सब कुछ है। इस चैनल को सब्सक्राइब करो ना करो, लेकिन अगर ये वीडियो तुम्हारे दिल को हिट करे तो शेयर जरूर करना। चलिए शुरू करते हैं। बहुत सी फिल्मी कहानियों की तरह इस कहानी की शुरुआत भी एक ट्रेन से हुई, जिसमें अनुपमा अपने CISF exam के लिए लखनऊ से दिल्ली जा रही थी। कुछ बदमाशों ने उसका बैग खींचने की कोशिश की। फाइटिंग स्पीड तो पहले से ही थी उसमें, उसने अपना बैग आसानी से नहीं दिया तो उन बदमाशों ने उसको उठा के चलती ट्रेन से बाहर फेंक दिया, जहां दूसरी पटरी पे आ रही ट्रेन उसके पैर के ऊपर से चली गई। पूरी रात वो वहीं पड़ी रही। कितनी ट्रेनें उस रात वहां से आई गई किसी को नहीं पता। सुबह जब उसे हॉस्पिटल लेके जाया गया तो डॉक्टर को उसकी जान बचाने के लिए उसकी टांग काटनी पड़ी। 4 महीने हॉस्पिटल में रहने के बाद जब वो बाहर आई तो लोगों का नजरिया उसके प्रति बदल गया था। उसको लोग दया की दृष्टि से देखने लगे थे। अरे उसके पास तो ऑटोमेटिक एक्सक्यूज था कुछ न करने का, और उसे कोई कुछ कहता भी नहीं। सरकारी नौकरी भी मिल रही थी रेलवे में, लेकिन क्या करे, फाइटिंग स्पिरिट वाली थी। चुनौती ले ली कि इस हालत में भी एवरेस्ट पे चढ़ के दिखाऊंगी, ये साबित कर दूंगी कि भले ही एक्सीडेंट ने मुझे अपाहिज कर दिया हो, पर हौसलों से मैं अपाहिज नहीं हूँ। जब उसने वो डिसीजन लिया तो बहुत लोग उस पर हंसे कि ये लड़की पागल हो गई है, लेकिन किसी को अंदाजा नहीं था कि वो पागल तो हुई है, लेकिन अपने गोल्स पूरा करने के लिए। हम सब में भी उसी पागलपन की कमी है। अगर हम में भी वो पागलपन आ जाए तो हमें कोई नहीं रोक सकता अपने सपने पूरा करने से। जहां लोग अक्सर कुछ भी गलती होने पे सॉरी बोल देते हैं, अरुणिमा ने माउंटेनियर बनना ही इसलिए चुना ताकि उसको सॉरी ना बोलना पड़े। उसमें एक गलती हुई और बंदा ऊपर, जिंदगी उसको सॉरी बोल देती है। एक बार डिसाइड करने के बाद सब कुछ भूलकर लग गई ट्रेनिंग करने में। ना कोई होली, ना कोई दिवाली और ना ही कोई संडे। पूरे 2 साल तक लगी रही ट्रेनिंग करने में और नजर सिर्फ एक गोल पे रखा कि एवरेस्ट तो चढ़ना ही है। ऐसा भी नहीं है कि वो फेल नहीं हुई, कई बार फेल हुई, चोटें भी आई, पर रुकी नहीं। शायद उस एक्सीडेंट ने उसमें से मरने तक का डर खत्म कर दिया था। अरुणिमा ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि जब वो एवरेस्ट से पहुंचने वाली थी तो उसके शेरपा ने बताया कि ऑक्सीजन खत्म होने वाला है, तो उन्हें वापस जाना चाहिए ताकि वो कल दोबारा कोशिश कर सके।
लेकिन उसने साफ मना कर दिया। ये बोला कि आपको वापस जाना है तो आप जाओ, लेकिन मैं यहाँ तक आकर वापस नहीं जाऊंगी। लेकिन उसके शेरपा ने उसका साथ नहीं छोड़ा और उसके साथ ऊपर तक गए और अगले 2 घंटों में वो लोग शिखर पे थे। सिर्फ सोच के देखिए क्या फीलिंग रही होगी उसकी उस वक्त। अब अपने गोल्स को उस शिखर पे रखिए और अपने आप को अरुणिमा की जगह। कितना सुंदर दृश्य है ना, इमेजिन करके देखिए। गोल्स के पूरा होने से बढ़ के और कोई खुशी नहीं है। शुरुआत तो उसने भी सिर्फ एवरेस्ट चढ़ने के लिए किया था, लेकिन एवरेस्ट के बाद एक एक करके दुनिया भर के 8 सबसे ऊंचे पर्वतों की चढ़ाई उसने पूरी कर ली। इसे कहते हैं हिम्मत। या तो कुछ करने की सोचो मत, लेकिन अगर सोच लिया तो उसके बाद कुछ और नहीं सोचना, सिर्फ करना है। 2015 में अरुणिमा को उसके अचीवमेंट्स के लिए पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया और शायद कुछ महीनों में उसके ऊपर मूवी भी बनने वाली है। वाह, what a lady, क्या self-confidence और determination दिखाया है। अगर हम में भी वो कॉन्फिडेंस और determination आ जाए तो हम क्या अचीव नहीं कर सकते। उसने ये साबित कर दिया कि हम अवसरों के मोहताज नहीं हैं। अगर हमारे इरादों में शक्ति है तो हमारी हर वीकनेस एक स्ट्रेंथ बन जाती है। अरुणिमा के लिए कुछ लाइन्स। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंख होने से कुछ नहीं होता, हौसलों से ही उड़ान होती है। जैसा मैंने पहले कहा था, इस चैनल को सब्सक्राइब करो मत करो, लेकिन इस कहानी ने 1% भी मोटिवेट किया तो इसको शेयर करके उन सब तक पहुंचा दो जो अपने गोल्स पूरा ना होने के लिए सिर्फ एक्सक्यूजेस देते हैं और बहाने बनाते हैं। जल्दी आऊंगा अगली स्टोरी के साथ। अभी के लिए bye bye. Stay happy, stay safe, stay motivated.